हेलो दोस्तों, आशा करता हूं आप सब बढ़िया और स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों आज की जो हमारी वीडियो है, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे gk के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। तो दोस्तों इसमें Himachal_Gk, साइंस, ज्योग्राफी, हिस्ट्री सभी से प्रश्न रहने वाले हैं। दोस्तों hp police constable से संबंधित ये हमारी क्लास सत्रहवीं है। इससे पहले की सोलह क्लासेस आपने नहीं देखी हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और अपनी तैयारी को बूस्टअप कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, the world largest river is. आपको बताना है दोस्तों विश्व की सबसे बड़ी नदी है। दोस्तों विश्व की सबसे बड़ी नदी है वो है अमेजन, तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर पूछा है सबसे बड़ी नदी, अगर यहाँ पर पूछा होता सबसे लंबी नदी तो इसका ऑप्शन ए सही होना था, नील नदी। अमेजन नदी जो है दोस्तों यह दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में बहती है और नील जो है यह अफ्रीका महाद्वीप में बहती है। अगला जो प्रश्न है, the ozone layer protects us from. Ozone परत हमारी किससे रक्षा करती है? तो दोस्तों जो ओजोन परत है यह रक्षा करती है हमारी, ये करती है अल्ट्रावायलेट रेज से, यानी कि पैराबैंगनी विकिरणों से। तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, पैराबैंगनी विकिरणों से। और दोस्तों जो ओजोन परत है ये पाई जाती है स्ट्रेटोस्फीयर में, यानी कि समताप मंडल में। अगला जो प्रश्न है, the percentage of radiant energy reflected by the surface is called. सतह द्वारा परिवर्तित विकिरणी ऊर्जा की प्रतिशत को कहते हैं। तो दोस्तों उसको कहा जाता है एल्बिडो, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। The percentage of radiant energy reflected back by the surface is called albedo, option A सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, which of the following is softwood from coniferous coniferous forest sorry. निम्न में से कौन सा शंकुधारी वनों का मृदु काष्ठ है? तो दोस्तों इनमें से जो पाइन है इसका ऑप्शन ए जो है, चीड़ जो है वो हो शंकुधारी वनों का मृदु काष्ठ है। स्प्रूस जो है वो भी इसमें आता है, यानी कि आपके सॉफ्टवुड में आता है कॉनिफेरस फॉरेस्ट के। तो दोस्तों आपके लिए महत्वपूर्ण सूचना है, अगर आप hp police constable exam की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों Pariksha App जो है वो आपके लिए बेस्ट टेस्ट सीरीज लेके आया है। इसमें आपको बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड टेस्ट देखने को मिलेंगे, बिल्कुल मॉडल पेपर आपको देखने को मिलेंगे एज it is exam के पैटर्न के बेस पर। तो दोस्तों जल्दी से जाइए Pariksha App को डाउनलोड करिए और कूपन कोड जानी फिफ्टी यूज़ करिए ताकि आपको फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाए और बेहद ही कम कीमत पर आपको यह टेस्ट सीरीज अवेलेबल हो जाए। तो दोस्तों जाइए डाउनलोड करिए, लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया है मैंने। अगला प्रश्न है, जीरोफाइट्स कैन विदस्टैंड, मरुद्भिद जीवित रह सकता है। तो दोस्तों जीरोफाइट्स जो होते हैं, जीरोफाइट्स जो पौधे हैं ये जीवित रह सकते हैं, ये रह सकते हैं ड्रॉट कंडीशन में, तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, सूखे में इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, the oldest type of energy known to man is. मनुष्य द्वारा ज्ञात सबसे पुरानी ऊर्जा है। ऑप्शन है आपके पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा, ज्वार ऊर्जा या फिर भूतापीय ऊर्जा। तो इसका आंसर जो सही हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा जियोथर्मल एनर्जी यानी कि भूतापीय ऊर्जा, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, India is world largest producer of. Bharat विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक है। ऑप्शन है कपास, धान, गेहूं, बाजरा। इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, कॉटन यानी कि कपास जो है दोस्तों, कपास का भारत जो है वो सबसे बड़ा उत्पादक है। अगला प्रश्न है, Garo and Khasi tribes are found in. Garo तथा खासी प्रजातियां पाई जाती हैं। ऑप्शन है आपके मेघालय, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा मेघालय, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और दोस्तों ये जो प्रजातियां हैं गारो और खासी, इनके जो नाम है दोस्तों ये मेघालय में पहाड़ियां भी पाई जाती हैं, गारो, खासी, जयंतिया पहाड़ियां उन्हीं के नाम पर प्रजातियां हैं। तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है दोस्तों, the southern most point of India is. Bharat का दक्षिणतम बिंदु है। तो आपको बताना है दोस्तों भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन सा है। तो दोस्तों ऑप्शन है Cape Comorin, Point Calimere, Indira Point या फिर पोर्ट ब्लेयर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा इंदिरा पॉइंट, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। दोस्तों ये जो है ये है आपके अंडमान निकोबार में। और दोस्तों बात करें अगर यहाँ पर पूछा होता भारत की मुख्य भूमि का, तो दोस्तों वो हो केप कोमोरिन हो जाना था, जो कि तमिलनाडु के कन्याकुमारी में है। और सबसे हाईएस्ट जो पॉइंट है वो है आपका इंदिरा कॉल जम्मू कश्मीर में। अगला प्रश्न है, Shiva Samudram fall is found in the course of river. Shiva Samudram प्रपात किस नदी के प्रवाह पथ में पड़ता है? तो दोस्तों शिव समुद्रम जो हो वाटरफॉल है ये पड़ता है दोस्तों कावेरी नदी के प्रवाह पथ में, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। और बात करें दोस्तों भारत के सबसे बड़े ऊंचे यानी कि जलप्रपात की, वो है जोग जलप्रपात, जिसकी जो हाइट है 255 मीटर है। अगला जो प्रश्न है, दक्षिण गंगोत्री इज सिचुएटेड इन. दक्षिण गंगोत्री अवस्थित है। तो दोस्तों दक्षिण गंगोत्री जो है ये अवस्थित है अंटार्कटिका में, ऑप्शन डी सही हो जाएगा अंटार्कटिका। और दक्षिण गंगोत्री जो है दोस्तों अंटार्कटिका में एक रिसर्च स्टेशन था, अब नष्ट हो चुका है। भारत के तीन हैं, एक मैत्री और भारतीय दक्षिण गंगोत्री जो है ये नष्ट हो चुका है। अगला प्रश्न है, which state receives rainfall from north east monsoon. कौन सा राज्य उत्तर पूर्व मानसून से वर्षा प्राप्त करता है? तो दोस्तों ये प्राप्त करता है आपका, दोनों प्राप्त करते हैं तमिलनाडु और केरल दोस्तों, लेकिन ज़्यादा वर्षा तमिलनाडु में होती है, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा तमिलनाडु। केरल और तमिलनाडु में दोनों में जो नॉर्थ ईस्ट मानसून है वो भारी वर्षा करती है। अगला प्रश्न है, Khetri in Rajasthan is famous for. Rajasthan का खेतड़ी किस लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों राजस्थान का जो खेतड़ी है यह प्रसिद्ध है तांबे की खदानों के लिए। ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा तांबे की खदानों के लिए। बात करें दोस्तों जद्दूगोड़ा की, तो दोस्तों जद्दूगोड़ा जो है आपने कमेंट करके बताना है वो किसके लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, Nagarjuna Sagar project is on the river. Nagarjuna Sagar परियोजना कौन सी नदी पर है? तो दोस्तों आपके ऑप्शन है कृष्णा, सतलुज, कावेरी और नर्मदा। इसका जो सही उत्तर है वो है कृष्णा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नागार्जुन सागर परियोजना जो है वो कृष्णा रिवर पर है। कृष्णा नदी है दोस्तों, ये निकलती है महाबलेश्वर से। अगला प्रश्न है, during which year the fort Kangra was looted by Mahmud of Ghazni. किस वर्ष कांगड़ा का किला महमूद गजनी द्वारा लूटा गया था? तो ये लूटा गया था दोस्तों 1009 में। इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों गजनी का यह फोर्थ आक्रमण था और महमूद गजनवी ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किए थे। और इसका प्रसिद्ध आक्रमण जो हुआ था दोस्तों वो था सोमनाथ मंदिर पर, गुजरात के सोमनाथ मंदिर पर 1025 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, in which year was HP made a union territory. किस वर्ष हिमाचल प्रदेश को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था? केंद्र शासित प्रदेश बना था हिमाचल प्रदेश उन्नीस सौ छप्पन में, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। और दोस्तों 1948 में हिमाचल को मुख्य आयुक्त प्रांत बनाया गया और 1951 में इसे पार्ट सी स्टेट का दर्जा दिया गया था। आप कमेंट करके बताएं दोस्तों भारत के प्रथम मुख्य आयुक्त कौन थे? अगला प्रश्न है, who was the founder of Sena dynasty in Himachal. Himachal में सेन राजवंश का संस्थापक कौन था? तो दोस्तों सेन राजवंश की स्थापना करी थी सुकेत में, वो करी थी वीरसेन ने। तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। और बात करें दोस्तों बाहुसेन की, तो बाहुसेन ने मंडी रियासत की स्थापना करी थी बाद में, जो सुकेत रियासत थी बाहुसेन के बड़े भाई साहुसेन से अलग होकर। अगला जो प्रश्न है, which of following valleys is famous as valley of gods. निम्न में से कौन सी घाटी देवताओं की घाटी के रूप में प्रसिद्ध है? तो दोस्तों देवताओं की घाटी के नाम से जो जाना जाता है वो जाना जाता है कुल्लू घाटी को, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। कांगड़ा की घाटी को दोस्तों वीरभूमि के नाम से जाना जाता है और जो भरमौर है उसको शिवभूमि के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, the highest peak of HP lies in which range. Himachal Pradesh की सबसे ऊंची चोटी किस पर्वत श्रेणी में पड़ती है? यह पड़ती है दोस्तों जांस्कर रेंज में, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। और सबसे ऊंची जो चोटी है वो है सिल्ला, 7026 मीटर इसकी हाइट है।
और जो शिवालिक है दोस्तों यह सबसे छोटे पर्वत है हिमाचल में और इसका जो प्राचीन नाम था दोस्तों वो था मैनाक पर्वत। अगला प्रश्न है, the climate of Kinnaur district of HP comes under the category of. Himachal Pradesh के किन्नौर जिले की जलवायु किस श्रेणी में आती है? तो दोस्तों किन्नौर जिले की जो जलवायु आती है वो आती है सेमी एरिड जोन में, यानी कि अर्ध शुष्क मंडल। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। लाहौल स्पीति और किन्नौर की जलवायु सेम है ऑलमोस्ट। अगला प्रश्न है, व्हाट इज बड़ा सिगड़ी? बड़ा सिगड़ी क्या है? तो दोस्तों बड़ा सिगड़ी जो है वो है एक ग्लेशियर, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। और ये है लाहौल स्पीति जिले में हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा ग्लेशियर है। ये 25 किलोमीटर लंबा और 3 किलोमीटर चौड़ा है। इससे चंद्रा नदी को पानी मिलता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching, God bless you all.